Hello everyone, I am Sandeep with team ClatPrep और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं जो 20 डेली क्वेश्चंस आते हैं उनको डिस्कस करते जा रहे हैं। और आपको शायद पता होगा कि जो सारे क्वेश्चन हैं वो आज के ही जितने भी न्यूज़पेपर हैं उनसे लिए गए हैं। तो हम लोग एक ही करके सारे जितने भी क्वेश्चन हैं उनको एनालाइज करेंगे और देखेंगे क्या इनके रिलेटेड और भी इंफॉर्मेशन मिल सकती है जो आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट हो सकती है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन को। तो पहला question Bharat Tex 2024 event inaugurated by Modi ji in Feb 2024 in New Delhi किस सेक्टर से बिलोंग कर रहा है भारत टेक्स? देखो टैक्स से नाम समझ में आ रहा है, कुछ टेक्सटाइल जैसा रिलेट कर रहा है, तो बिल्कुल ये किससे टेक्सटाइल से रिलेट कर रहा है। तो ये भारत टेक्स टेक्सटाइल से रिलेट कर रहा है। टेक्सटाइल को प्रमोट करने के लिए एक इवेंट जो होस्ट किया गया था वो भारत टेक था। नाउ सुनना बात को, अगर टेक्सटाइल की बात करें तो इंडिया का सबसे ओल्डेस्ट अगर कहें, जो ओल्डेस्ट अगर बिजनेस कहूं तो वो भी कौन सा बनता है, हमारा टेक्सटाइल ही बनता है। हम लोगों ने जब इंडिया जब इंडिया ब्रिटिश का गुलाम था तब भी यही होता था कि इंडिया इंडिया से टेक्सटाइल को लिया जाता था और दूसरे कंट्री में एक्सपोर्ट किया जाता था। तो वर्ल्ड में इंडिया हमेशा टेक्सटाइल के लिए ही फेमस था। अगर कहा जाए आज पूरे वर्ल्ड, पूरे भारत में textile city of the India किसे कहते हैं तो वो है सूरत। सूरत में इंडिया का सबसे ज्यादा टेक्सटाइल होता है। नाउ मैं राजस्थान में बैठा हुआ हूं, अगर मैं कहूं कि the textile city of the Rajasthan किसे कहते हैं तो भीलवाड़ा कहते हैं, ठीक है, भीलवाड़ा। अभी कुछ दिन पहले आपने सुना होगा कि हमारे साथ एक प्रॉब्लम है कि हमारे यहाँ जो, जो धागे हैं वो कहीं और बनते हैं और जो कपड़े हैं वो कहीं और बनते हैं। तो हम लोग सबको कंबाइन करके एक यूनिफाइड मार्केट भी बनाना चाहते हैं। पूरे भारत में एक ही जगह सबको टेक्सटाइल को बनाया जाएगा। इससे रीजन क्या होगा कि इससे क्या होगा कि हमारा प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी और चीजें को एक साथ ही कंपाइल करके हम लोग दूसरी जगह पे सेल कर रहे हैं। तो ये कुछ हमारा टेक्सटाइल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थी। टेक्सटाइल का बजट कितना पहुँचता है तो टेक्सटाइल का बजट सोलह बिलियन डॉलर तक का पहुँच जाता है, ठीक है ना। तो ऐसा करके और हर साल टेक्सटाइल इंडिया में इनहेंस कर रहा, बढ़ रहा है। तो ये हमारा टेक्सटाइल के बारे में था, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज के बारे में था। तो ये क्वेश्चन आप लोग को एक बार थोड़ा सा देख लेना चाहिए, याद होना चाहिए। मैं मूव करता हूं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नाउ समझना, according to the education minister क्या है, which academic session on the award the age of the admission of the grade 1 to 6। Now इसका आंसर 2024 और 25, 2024 और 2025 सही रहेगा। तो age of the 1 to 6 year के लिए इनोग्रेशन बताया। देखो सारा जो अभी खेल चल रहा है ना, मैं एक बात बताता हूँ, कंपाइल कर देता हूँ कि कितनी न्यूज अभी इस रिगार्डिंग चल रही है। इस रिगार्डिंग का मतलब है एजुकेशन से रिगार्डिंग जो एजुकेशन पॉलिसीज है उनको बदलने का। तो पहला आपको चल रहा है कि हम लोग चाहते हैं कि नाइन टू ट्वेल्व तक अभी क्या हो रहा है कि आपने सुना होगा कई दिन से कि 9 से 12 तक का जो एजुकेशन है उसे हम लोग ओपन बुक एग्जाम कर देना चाहिए। तो जो ओपन बुक की भी बात चले कि ओपन बुक कर देना चाहिए नहीं करना चाहिए, इसके पहले इसकी टेस्टिंग 2016 में की गई थी, लेकिन ये नहीं पता किन किन कारणों से फेल हो गई थी, बट रिसेंटली फेल हो गई थी। अब फिर से टेस्ट किया जा रहा है कि ओपन बुक कराया जाए कि नहीं कराया जाए। फिर दूसरा आपको बताया कि हमारी न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी और न्यू एजुकेशन जिसे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी भी कहा जाता है वो 2020 में आई थी।
सबको पता है कि फोर्थ टाइम ये चेंज किया जा रहा था, चौथी बार ये एजुकेशन पॉलिसी इंडिया में लाई जा रही थी, फोर्थ टाइम लाई जा रही थी। न्यू एजुकेशन पॉलिसी को बनाने वाले थे के कस्तूरी रंगन, और के कस्तूरी रंगन, के कस्तूरी रंगन यही क्या थे, पहले बिलोंग करते थे, के कस्तूरी रंगन ही क्या थे यहाँ पर इंडिया, ये यही थे इंडिया में इसरो के चेयरमैन थे, एक्स चेयरमैन है, इसरो चेयरमैन थे। और इन्होंने क्या बनाया था, इस एजुकेशन पॉलिसी को का फॉर्मेशन किया था। याद रखना अभी क्या चल रहा है कि इसके रिगार्डिंग सोचा जा रहा है कि नाइन टू ट्वेल्व के बीच में हमें सेमेस्टर सिस्टम भी लाना चाहिए। और एक्चुअली मैं बता दूँ कि इस बार सेमेस्टर सिस्टम स्टार्ट भी है। तो सेमेस्टर सिस्टम मतलब जो नई एजुकेशन पॉलिसी आई उसके तहत सेमेस्टर सिस्टम को स्टार्ट कर देना चाहिए। तो ये बना हमारा न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में। शायद आपको पता होगा जो टेक्स्ट बुक है उसमें भी चेंज किया जा रहा है। जो टेक्स्ट बुक है वो लास्ट टाइम 2005 में चेंज की गई थी, तो 2005 में चेंज उसके उसमें भी चेंज किया जा रहा है। शायद आपको पता होगा कि हम लोगों ने कुछ दिन पहले एक बात देखी थी कि भारत में 15 से 18 साल तक के जो एज के स्टूडेंट हैं वो लगभग 15 करोड़ लोग अपने एजुकेशन को छोड़ देते हैं। ये बहुत बड़ा डाटा होता है। और एक्चुअली है क्या भारत में कि 6 से 14 साल के लिए जो फ्री एजुकेशन दिया गया था वो अटल बिहारी वाजपेयी ने दिया गया था। फ्री एजुकेशन वो अटल बिहारी वाजपेयी ने दिया था, 2002 में दिया गया था। और ये फंडामेंटल राइट बना दिया गया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नंबर 21, आर्टिकल 21 जो कि फंडामेंटल राइट है उसको बना दिया गया था। और 6 से 14 साल को फ्री एजुकेशन दिया गया था। थोड़ी सी सोचने वाली बात रहती है, जो क्रिटिसिज्म होता है होना तो नहीं चाहिए, बहुत सक्सेसफुल पॉलिसी है, लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से 6 से 14 साल, 14 साल मतलब क्लास 8 तक के लिए फ्री है। हमें इसे एजुकेशन है तो फ्री तो ज्यादा होनी चाहिए, ये बर्डन ना बने कि ताकि लिटरेसी रेट बढ़े, तो हमें इसे थोड़ा सा बढ़ा देना चाहिए। एक्चुअली अटल बिहारी वाजपेयी का मानना था सिक्स टू एटीन ईयर होना चाहिए, लेकिन बाद में जो भी, जो भी पॉलिटिकल इवेंट हुए हमें नहीं पता, ओपन भी नहीं हुए, लेकिन वो फाइनली कर दी गई, इस एज के, इस एज को फ्री एजुकेशन में डाल दिया गया। आई एम सॉरी, फोर्टी जो आर्टिकल 21 का ए लिखो तो मेरे समझ से ज्यादा बेटर होगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का। और याद रखना ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट था, वो 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के तहत इसको लाया गया था। ये सारी बातें यहाँ पर हो गई जो हमें यहाँ पर पता करनी थी। मैं इसको हटाता हूँ और आगे मूव करता हूँ। नाउ लिसन, देखते हैं नया क्वेश्चन क्या है। नया क्वेश्चन भी रिलेट कर रहा है सेम सिक्स टू एट ए, जो एजु सिक्स वन टू सिक्स के ईयर के बीच में जो हमारा एजुकेशन पॉलिसी है उससे फिर से बिलोंग कर रहा है। तो देख लेते हैं कि सिक्स टू फोर्टीन ईयर क्या है। तो यहाँ पर right of, right of the children to free and compulsory education act 2009 में लाया गया था और उससे क्या किया गया है यहाँ पर इसको प्रोवाइड किया गया है। तो प्लीज इसमें आप सी नंबर को इसको आप सही कर लेना। हमने थोड़ी देर पहले देखा था नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एक्ट जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी दो हजार बीस में आई थी, हमने, हमने देखा था। जो right, right to education act दो हजार, राइट टू एजुकेशन एक्ट 2002 में आया था और ये 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट था। एट, और मैंने आर्टिकल भी बताया था आप लोग को एट का। तो ये आप लोग यहाँ पे सी वाले को सही कर लेना कि ये किससे एडमिशन किससे लाया गया, तो इस यहाँ पर इसको लाया गया। ना इसको हटाता हूं मैं और आगे मूव करता हूँ।
Now what is the name on what is the name of the country the largest signature bridge किसने लार्जेस्ट ब्रिज अभी रिसेंटली यहाँ पर बनाया है? तो देखो लार्जेस्ट ब्रिज कौन सा लार्जेस्ट ब्रिज बना है? तो यहाँ सुद्रांश सेतु ब्रिज जो यहाँ पर सी ऑप्शन है वो सही है। सुनना बातों को, जो ब्रिज की अगर मैं बात करूँ, सॉरी, अगर हम ब्रिज की बात करें भारत में तो आपको पता है कि ब्रिज जो है हमारे यहाँ, ब्रिज हमारे यहाँ लार्जेस्ट ब्रिज कौन सा इंडिया का, लॉन्गेस्ट कहूँ तो ज्यादा अच्छा रहेगा, लार्जेस्ट तो कुछ नहीं होता, तो लॉन्गेस्ट ब्रिज कौन सा होगा? तो लॉन्गेस्ट ब्रिज इस समय जो बना हुआ है वो असम पे बना हुआ, और असम में भूपेन हजारिया ब्रिज, भूपेन हजारिया ब्रिज जो बना हुआ, हजारिया लिख देता हूँ, भूपेन हजारिया ब्रिज बना हुआ है। और याद नहीं इसकी लेंथ लगभग 9.5 किलोमीटर के आसपास है। द रिवर कौन सा है यहाँ पर? ब्रह्मपुत्र रिवर में ये बना हुआ है। अगर हाईएस्ट कहूँ कि सबसे हाइट पर ब्रिज कौन है तो चिनाब रिवर ब्रिज है। हाईएस्ट, हाईएस्ट ब्रिज कौन सा है? तो highest bridge Chenab river bridge है। और जो चिनाब रिवर ब्रिज वो कहाँ पर बना हुआ है? तो ये बना है जम्मू एंड कश्मीर में बना हुआ है। और याद रखना चिनाब रिवर जो बना हुआ अपनी हाइट से, बेस से लगभग 339, मैं लगभग 350 फीट की हाइट पर बना हुआ है, 350 फीट की हाइट पे, हाइट पे बना हुआ है। इसकी लेंथ कितनी? लगभग 1.3 किलोमीटर के आसपास। ये एफिल टावर से भी लंबा है। तो ये चेनाब रिवर पर बना हुआ ब्रिज है। तो ये इंडिया क्या वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट ब्रिज में काउंट होता है। तो कुछ ऐसे करके आप इस ब्रिज को यहाँ पर देख लेना। तो ये हमारा ये अभी रिसेंटली ब्रिज बनाया गया, तो ये न्यूज अभी रिसेंट की है। मैं इसको हटाता हूँ और आगे मूव करता हूँ। वेट लिसन, अब सुनना बात को। यहाँ पर, यहाँ पे आया विच, विच एंड होम, कैसे, with whom has IRCTC recently partner, किसने पार्टनर किया है प्री ऑर्डर फूड डिलीवरी के लिए? शायद आपको पता होगा यहाँ पर स्विगी से पार्टनर किया। आई थिंक आप लोग आईआरसीटीसी जानते होंगे, एक प्लेटफॉर्म है जिससे आप रेलवे के रिगार्डिंग टिकट बुक करते हैं और रेलवे के रिगार्डिंग बहुत सारी फैसिलिटीज का लाभ उठाते हैं। स्विगी आई थिंक इस जनरेशन में सब लोग जानते होंगे फूड डिलीवरी पार्टनर है जो आपके door to door food delivery काम करता है और वो अब इसके लिए काम करेगा फूड डिलीवरी के लिए। तो बस प्री ऑर्डर में डिलीवरी करने काम करेगा, इतनी सी बात है और कुछ नहीं। तो वन लाइनर आप लोग को पता होना चाहिए। नाउ इसको हटाते हैं और मूव करते हैं इसके नेक्स्ट, नेक्स्ट न्यूज में। नेक्स्ट न्यूज क्या है, नेक्स्ट आर्टिकल क्या है? Where has the exercise trilateral exercise Dosti 16 started. Dosti 16 trilateral exercise को स्टार्ट किया गया है और कहाँ पर स्टार्ट किया है? तो याद रखना मालदीव को स्टार्ट किया। पहली बात दोस्ती एक्सरसाइज याद रखना दोस्त तीन कंट्री के बीच में होता है। एक कंट्री इंडिया अपना प्यारा भारत है और इंडिया के बाद दूसरा साफ यहाँ पे मालदीव से, तो मालदीव हो, मालदीव से थर्ड नंबर में कौन आएगा यहाँ पर? थर्ड नंबर में यहाँ पर श्रीलंका आता है। तो याद रखना, जो याद रखना है श्रीलंका एक्चुअली देखा जाए तो ये तीनों कंट्री एक साथ एक्सरसाइज किए थे लास्ट 2012, मतलब 2012 में फर्स्ट टाइम इन्होंने एक साथ एक्सरसाइज की थी और तब से क्या बने ये यहाँ पर एक्सरसाइज स्टार्ट हुई। और याद रखना कि जब ये इन्होंने स्टार्ट किया था, एक साथ स्टार्ट किया था, तब इसका दोस्ती नाम दिया गया था।
और ये नेवी की एक्सरसाइज है। एक्चुअली नेवी की भी नहीं है, कोस्ट गार्ड जो इंडिया में होता है उसकी एक्सरसाइज है। जरा मैप में देख लेना तो ये इंडिया है और देखो ट्राई जंक्शन कैसे बन बन रहा है। इंडिया इंडिया में ये वाला श्रीलंका हुआ और यहाँ पर मालदीव हुआ, तो ये तीनों कंट्री एक साथ यहाँ पर एक्सरसाइज करते हैं। लेकिन रीजन क्या है ना, हमारे इससे रिलेशन हमारे अभी इससे रिलेशन में बिगड़ते जा रहे हैं। सबको पता होगा कि मालदीव का जो इशू हुआ था नए प्राइम मिनिस्टर मुइज्जू के बनने के बाद हमारे रिलेशन यहाँ से ब्रेक हुए। तो नाउ ये वाले इन तीनों ने यहाँ पर कोस्ट गार्ड ने एक्सरसाइज की है, बस इतना बात याद रखना, मालदीव रहेगा, ठीक है ना। आप लोग प्लीज कमेंट करना कि सिंगापुर के पास हम सिंगापुर के साथ हमारी कौन सी एक्सरसाइज होती है, सेट मैक्स होती है क्या? फिर ऑस्ट्रेलिया के साथ बताना क्वाड में, अब जस्ट ये मैंने बता दिया आपको कि क्वाड में ये पार्टिसिपेट करता है, दोस्त में ये पार्टिसिपेट करता है, सेट मैक्स में ये पार्टिसिपेट करता है। कोई मुझे कमेंट बॉक्स में बताया क्या इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में कोई बायलैटरल एक्सरसाइज होती है क्या? तो प्लीज मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताना, होती है तो जरूर कमेंट करना, ठीक है। ये है तो इसके साथ भी कमेंट करना कि हमारे यूएसए के साथ कोई भी तीन, यूएसए के साथ तीन भी कोई भी एक्सरसाइज का नाम आप लोग बताना, ठीक है ना। और रशिया के साथ दो एक्सरसाइज, चलो ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, रशिया के साथ दोनों एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है, दोनों एक्सरसाइज के प्लीज आप लोग मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में बताना। चलो ठीक है, अब जो मैत्री, ठीक है ना, जो मैत्री मैत्री एक्सरसाइज है वो किस किस कंट्री के बीच में होती है वो बताना। इंडिया तो है ही है, एक कंट्री और कौन है इसको भी आप लोग बताना। तो ये सारी एक्सरसाइज को एक साथ हम लोगों ने यहाँ, यहाँ पर रिवाइज कर लें तो अच्छा रहेगा। Now which state chief minister Manohar Joshi, किस स्टेट के चीफ मिनिस्टर मनोहर जोशी की डेथ हुई है, पास हो चुके, डेथ हो चुकी है। तो देखो यहाँ पर ना, यहाँ पर क्या है, ये महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर है। सुनना, महाराष्ट्र के एट प्रेजेंट कौन है, एकनाथ शिंदे। तो एकनाथ शिंदे एट प्रेजेंट यहाँ पर सीएम बने हुए हैं। सीएम यहाँ पे आपको पता है कि एकनाथ शिंदे जो है वो शिवसेना के थे और शिवसेना के शिवसेना ने कंबाइन कर रखा है यहाँ पर बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर रखा है। और बीजेपी के साथ कुछ दिन पहले हमने एनसीपी को भी एक साथ मिलते हुए देखा था। तो तीनों लोग मिलकर यहाँ पे गवर्नमेंट चलाना, एनसीपी वही अजीत पवार वाली, बीजेपी सबको पता है, और ये शिवसेना जो उद्धव ठाकरे ठाकरे वाली है, इन तीनों ने मिलकर यहाँ पर इसको स्टैब्लिश कर रखा। वहां पे इनकी डेथ हो, वहां के जो एक्स सीएम थे उनकी डेथ हो चुकी है। आपको पता होगा एकनाथ शिंदे सीएम है, ये दो यहाँ पर वाइस सीएम उप मुख्यमंत्री के रूप में यहाँ पर वर्किंग ऑन वर्किंग है। मैं इसको हटाता हूँ और हम लोग मूव करते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन में। Now recently which country private company has been created the history of the land, important mark कर लेना इसको। है क्या यहाँ पर कि कौन सी कंट्री अभी रिसेंटली है जिसने जिसने अभी, कौन सी कंट्री है जिसने अभी कंट्री हैज बीन हिस्टोरिकल जो landing on the landing on the commercial spacecraft on the moon, spacecraft moon में लैंड करवाया वो अमेरिका है। समझना, मैंने इसको द हिंदू में काफी दिन पहले बता रखा है कि यहाँ पर मून, मून पर लैंड करवाया और यही बनी है वर्ल्ड की फर्स्ट कंपनी बनी है, private company, I am sorry, company बनी है जिसने मून पर लैंड कराया। शायद आपको पता हो अभी तक अगर मून पे जाने वाले कौन कौन से कंट्री हैं, तो मून पर जाने वाले नंबर एक सबसे पहले यहाँ पर मैं लिख दूँ मून पहुंचने वाले जस्ट रशिया, रसिया ने, रसिया का जो मिशन का नाम है लूना, है ना, लूना वेरी इंपॉर्टेंट मिशन जो यहाँ पे गया। दूसरा अपोलो जो मिशन है, अपोलो पूरी सीरीज है, है ना, Apollo is a series of the mission, तो सीरीज है जो कि यूएसए की है। और ये यहाँ पर जहाँ जब भी जाते हैं तो अपोलो 1, अपोलो 2, अपोलो 3 शायद पता हो, अपोलो 11 में नील आर्मस्ट्रांग है, देखना। थर्ड नंबर में आ जाएगा यहाँ पर European space agency, smile mission से ना, यूरोपियन ईसा मिशन जो गया है, ईसा के बाद फोर्थ नंबर में यहाँ पे चाइना गया है, और चाइना गया चेंगे मिशन के नाम से गया, चाइना के बाद India. I am I am sure कि सबको ये पता होगा कि चाइना इंडिया का जो मिशन था वो चंद्रयान के नाम से भेजा था। तो चंद्रयान के मिशन में चंद्रयान इंडिया ने 1 जो किया था 2008 में किया था, जो कि यहाँ पर मिशन था, जो कि ऑर्बिटर मिशन था। ऑर्बिटर मिशन का मतलब क्या है कि ये वाली ये मून है, इसके चारों ओर चक्कर लगाना है, दैट्स ऑर्बिट करना है, ठीक है। इसके बाद दूसरा नंबर जो मिशन आया वो 2019 में गया था। 2019 में क्या करना था हम लोग को, यहाँ पर लैंड करना था। तो ये लैंडर मिशन था। लैंडर मिशन का मतलब होता है कि कोई, कोई भी रोबोट यहाँ पर जाके लैंड करे और यहाँ पे मूव कर देता है लैंडर मिशन। तो याद रखना जो अमेरिका ने अभी मिशन किया वो एक लैंडर मिशन था। तो मतलब ये ऑर्बिटर मिशन थोड़ा सा ईजी होता है in compare to lander mission. 2019 के बाद थर्ड मिशन सबको पता है 2023, जो कि डेट थी हमारी ट्वेंटी थर्ड ऑफ द अगस्त, 23 अगस्त को ये मिशन किया गया था। स्टार्ट किया गया था फोर्टीन ऑफ द जुलाई, 14 जुलाई को ये मिशन स्टार्ट किया गया था। और यहाँ पर, यहाँ पर क्या करना था, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर लैंडिंग करना था, यहाँ पर, मतलब यहाँ पे इंडिया को लैंडिंग करना था। और इंडिया ने यहाँ से पहले ऑर्बिटर पहले ही सक्सेस कर लिया था, ऑर्बिटर था यहाँ पर। और इस ऑर्बिटर, ऑर्बिटर से यहाँ से क्या निकला, जो लैंडर निकला, लैंडर का नाम यहाँ पे क्या था, विक्रम था। और ये विक्रम था, और विक्रम के बाद यहाँ पे एक रोबोट निकला जो यहाँ पर मूव करने लगा यहाँ पर, और इसका नाम यहाँ पर प्रज्ञान था। तो यहाँ पर प्रज्ञान लैंडर हुआ। यही आपके एग्जाम में इस बार क्वेश्चन भी पूछ लिया गया था, तो मेरे समझ से आप लोग को यहाँ पर समझ में आती है। पहली कंपनी बनी है। अब यहाँ पर स्पेस एजेंसी का नाम लिखना कि अमेरिकन प्राइवेट स्पेस एजेंसी बनी है। अगली जो यहाँ पर लैंड करना करना बनी। आपको शायद बीच में भी याद हो कि बीच में हम यहाँ पर लिखते हैं तो अच्छा होगा लिखना कि मैं 6 नंबर में यहाँ पर जापान पे लिख दूँ। अब जापान ने अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले ही इस मिशन को सक्सेसफुल बनाया है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है इसके साथ, तो अभी तक ये कंफर्मेशन नहीं आ पा रही कि सक्सेसफुल मिशन है कि नहीं है। एक्चुअली वो तो वो उसने तो अनाउंस कर दिया है कि सक्सेसफुल मिशन है, लेकिन फिर भी अभी देखना बाकी है कि सक्सेसफुल है कि नहीं है। 99% इसको काउंट कर लेना कि जापान के जैक्सा ने भी इसको सक्सेसफुल बना लिया। तो ऐसे करके ये जो प्राइवेट एजेंसी बनेगी वो सातवीं ऐसा एजेंसी बनेगी जो यहाँ पर जाकर पहुंचेगी। मैं इसको हटाता हूँ और आगे मूव करता हूँ। Now where was the global business conclave Mahabiz 2024 held recently, कहाँ पर हुआ है? तो प्लीज इसके ऑप्शन को सही कर लेना। यहाँ पर दुबई है तो चाहे जो ऑप्शन सही कर लेना, यहाँ पर मैं दुबई सही कर लेता हूँ। तो बस वन लाइन की तैयार करना कि बिजनेस कॉन्क्लेव कहाँ पर होस्ट किया गया, दुबई में होस्ट किया गया, बस इतनी सी बात है और कुछ नहीं। नाउ आना यहाँ पर।
किस आईआईटी ने अभी recently largest drone pilot training, drone को पायलट करने के लिए ट्रेनिंग स्टार्ट की है, अभी कौन सी कंट्री ने इसको स्टार्ट किया है, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट, बिल्कुल इंपॉर्टेंट, तो याद रखना इसमें आएगा आईआईटी गुवाहाटी। तो आईआईटी गुवाहाटी ने इसको क्या किया अभी रिसेंटली यहाँ पर लॉन्च किया। तो प्लीज आप इसको आप लोग यहाँ पे नोट डाउन कर लेना और थोड़ा सा याद भी कर लेना आईआईटी गुवाहाटी के बारे में। तो ऐसे करके यहाँ पे बनाए, नॉट आईआईटी कानपुर। हाँ, आईआईटी मद्रास जरूर हमेशा न्यूज में रहती है। तब जब हम लोगों ने कई बार पढ़ा कि जो, जो, जो हमारा, जब हमने भार ओएस बनाया था, अपना स्पेस भार ओएस बनाया था, मतलब भारत का अपना ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया था, तब आईआईटी मद्रास न्यूज में थी। फिर हम लोगों ने तब भी देखा था जब इस स्पेस थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी को यूज किया था, तो थ्री डी प्रिंटिंग से बनने वाली पहली जो पहला जो पोस्ट ऑफिस बनाया गया था इसने थ्री डी प्रिंटिंग से पहला पोस्ट ऑफिस, तब भी हमने देखा था। और इसको देखा था कि हम लोगों ने इसने अपनी एक ब्रांच भी ओपन की थी, और जो ये ब्रांच ओपन की थी इसने, इसने जाम्बिया में नहीं, जाम्बिया जंजीबार, सॉरी जंजीबार में ओपन की थी। जंजी, जंजीबार अफ्रीकन एक आइलैंड है ना, अफ्रीकन आइलैंड, वहां पर इसने ब्रांच। और आईआईटी दिल्ली का न्यूज तब सुनती जब अबू धाबी यूएई गल्फ में पहली आईआईटी का इनॉग्रेशन किया गया था, तब हमने देखा था। तो ये ज्यादा जब टेक्नोलॉजी की बात आती है तो आईआईटी मद्रास बहुत आगे रह रहा है, ठीक है ना। तो बाहर ओएस इंडिया का पहला ऑपरेटिंग सिस्टम बनने वाला है। ऑपरेटिंग सिस्टम याद रखना, माया भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, माया भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, जैसे कि हमारा गूगल का मोबाइल का ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो माया जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो आपकी केवल आर्मी यूज करेगी, उसके लिए बनने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है। नाउ डन, सबको ये बात क्लियर हो रही होगी आई थिंक। मैं आगे बढ़ता हूँ। Now listen, who will test indigenous laser weapon machine Durga 2 recently, किसने किया है? तो आपको पता होगा कि यहाँ पर जब यहाँ पर एक किया है तो सबसे पहले यहाँ पर डीआरडीओ का ही नाम आएगा। रीजन क्या है, यही एक काम करता है। तो defence research development organisation DRDO, जिसका फॉर्मेशन 1958 को हुआ था। एट प्रेजेंट इसके चेयरमैन कौन है? एट प्रेजेंट इसके चेयरमैन कौन है? इसके लिखना S V Kamath, Sameer V Kamath इसके चेयरमैन है। का, कामत। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? इसका हेडक्वार्टर वेरी इंपॉर्टेंट, हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? तो इसका हेडक्वार्टर दिल्ली पे लोकेटेड है। तो वेरी इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर इसका दिल्ली पे लोकेटेड है। तो ये डीआरडीओ है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, सबको पता होगा डीआरडीओ ही भारत में मिसाइल बनाने का काम करता है, डीआरडीओ ही ये सब करने का काम करता है, ठीक है ना। मैं इसको हटाता हूँ, हटाता हूँ और मूव करता हूँ इसके next article. Now recently ABD, ADB sorry, Asian Development Bank 23 billion dollar, million dollar का यहाँ पर लोन दिया है। किस स्टेट के दिया? तो गुजरात के लिए दिया है, इतना याद रखना। और आया यहाँ पर एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक, जिसका फॉर्मेशन 1966 को हुआ था, इसका हेडक्वार्टर फिलीपींस मनीला में स्टेट है। तो फिलीपींस में इसका, फिलीपींस में इसका क्या है यहाँ पर हेडक्वार्टर लोकेटेड है। तो बस एडीबी का नाम आप लोग यहाँ पर याद करना, एशियन डेवलपमेंट बैंक का नाम याद रखना। तो ये बन गया हमारा कुछ यहाँ पर इसकी एनालिसिस। नाउ हटाता हूँ इसको और मूव करता हूँ इसके नेक्स्ट पार्ट में, देखते हैं आगे कौन सा कौन सा क्वेश्चन है। लिसन, Who recently inaugurate the indigenous app the Indus? तो वन लाइनर आप याद रखना फोन पे। रीजन क्या है कि ये न्यूज में क्यों चल रहा है कि शायद आपको पता हो कि पेटीएम, पेटीएम को 15 डेज की और वार्निंग बढ़ा दी गई है, 29 को बंद होने वाला था, अब इसको 15 डेज और दे दिया गया। तो अभी रिसेंटली इसने इंडस जो है वो ऐप लॉन्च किया है, तो आप फोन पे का नाम इस, इस बिहाफ पर इसको केवल वन टाइम के लिए आप लोग याद रखना। नाउ सुनना, recently India has sent zero four relics of the relics of the Buddha in the which country, किस कंट्री में इसको रिलिक्स ऑफ बुद्धा इसको लॉन्च किया गया? तो प्लीज इसका याद रखना थाईलैंड। थाईलैंड में ऐसा किया गया। और बुद्धा सबको पता होगा गौतम बुद्धा के बारे में, और जो गौतम बुद्धा जिनका birth five double nine of the BC में माना जाता है, और जो गौतम बुद्धा, गौतम बुद्धा five double nine of the BC में इनका बर्थ हुआ था और नेपाल में हुआ था। नेपाल में, नेपाल की सिटी कौन सी, लुम्बिनी में माना जाता है। लुम्बिनी कपिलवस्तु भी कहते हैं ना, लुम्बिनी में माना जाता है। और इन्हीं की उसमें किया गया था। और आपको पता हो कि बुद्ध धर्म का जो इनोग्रेशन भी इन्हीं से माना जाता है बुद्ध धर्म। बाकी इनके बारे में तो बहुत कुछ है कि इंडिया में इन्होंने, इन्होंने इनका एनलाइटमेंट इंडिया में हुआ था, और एनलाइटमेंट, एनलाइटमेंट हुआ था इनका बोध गया बिहार में। तो बोध, बोध गया, बोध गया बिहार में, बोध गया बिहार में इनका एनलाइटमेंट हुआ था। एनलाइटमेंट इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और उसके बाद ये चले गए थे सारनाथ, जहाँ पर इन्होंने अपने स्टूडेंट को टीचिंग दी, शिक्षाएँ दी। तो ये रिलेट करता है उनकी शिक्षाएँ से वहाँ, ठीक है ना। तो ऐसा भी याद कर लेना इनके बारे में। और इनकी मदर की डेथ जल्दी हो गई थी, महा प्रजापति गौतमी की, फिर महामाया ने इनको पालन पोषण किया था इनका। नाउ नाउ फिफ्टीन को recently in which country, recent in which country international Gita Mahotsav organise, Sri Lanka ने इसको ऑर्गेनाइज किया कि बस इंटरनेशनल गीता महोत्सव। वन लाइनर में आप लोग इसको रीड कर लेना कि इंटरनेशनल गीता महोत्सव को ऑर्गेनाइज कहाँ पर किया गया, श्रीलंका में इसको ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है ना। बस इतनी बात देखना। गीता, ठीक है ना, Gita you know holy, holy book of the Hindu religious. Now listen, who was recently hosted 36 annual flower snow, ठीक है ना, किसने अभी रिसेंटली इसको होस्ट किया है? तो फ्लावर स्नो को होस्ट करने वाला यहाँ पर कौन, यहाँ पर कौन है? लिसन, तो बेंगलुरु, नोएडा, जामनगर, लखनऊ। आई थिंक इसका नोएडा इसका आंसर है, प्लीज इसको एक बार चेक करना, ठीक है ना। Recently hosted 36 annual flower snow को किसने होस्ट किया है? तो मेरे समझ से, मेरे समझ से इसका आंसर यही रहेगा ना। एक बार इसको प्लीज एक बार देख लेना, नोएडा बी, नोएडा, नोएडा इसका राइट आंसर है। तो बस इतनी बातों को देख लेना, ये सही है, नोएडा ही राइट आंसर होगा। Now listen, where is the fourth Khelo, ये इंपॉर्टेंट है। फोर्थ जो विंटर या गेम्स है वो कहाँ पे होस्ट किए? गुलमर्ग में। गुलमर्ग, सोनमर्ग याद है ना, ग्रासलैंड है ना, घास के मैदान है, तो ये ग्रासलैंड में काउंट होते हैं, ग्रासलैंड्स हैं। और याद रखना जो गुलमर्ग, सोनमर्ग, ऐसे कहा जाए कि इंडिया में, ऐसा कहा जाए कि इंडिया में एक और गेम होते हैं जो Khelo India game, youth game है ना, तो खेलो इंडिया यूथ गेम, और जो खेलो इंडिया, इंडिया यूथ गेम होते हैं वो कहाँ पर होस्ट किए गए थे? तो Khelo India, India youth youth game इस बार तमिलनाडु में होस्ट किए गए थे। तो इसको भी देख लेना ना, वो डिफरेंट है, यहाँ पे दे, देना खेलो विंटर गेम है या यूथ गेम है, ये दोनों अलग अलग है। ये तमिलनाडु में होस्ट किए गए थे इसी मंथ, जैन मंथ, मतलब एक मंथ पहले जैन मंथ में ही इसको होस्ट किया गया था। तो प्लीज इसको भी एक बार देख लेना। इसको हटाता हूं मैं, आगे बढ़ता हूँ। Now where will the first tortoise conservation Uttar Pradesh, Uttar Pradesh में पहला टार्टोइज का कन्वर्जेशन कहाँ पे हुआ? तो गोंडा। प्लीज वन लाइनर में आप इसको देखना, इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ठीक है ना। First tortoise conservation reserve, conservation reserve पहला कहाँ बनाया गया? इसके पहले कहीं कहीं नहीं बना था, तो फर्स्ट गोंडा, तो वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना इसको, ठीक है ना। एक अच्छा सा क्वेश्चन है। नाउ मूव करता हूँ इसके नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन में, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Dibang multiple project in the largest ever the hydro power project कहाँ से बिलोंग करता है? तो अरुणाचल प्रदेश से बिलोंग करता है। दिबांग, आप जैसे नाम आएगा दिबांग, बहुत चीजों के लिए दिबांग फेमस है, ठीक है ना। दिबांग हिल का, हिल का भी नाम है, तो जब भी दिबांग आता है तो हमें पता चलता है कि अरुणाचल प्रदेश ही आएगा, तो ये अरुणाचल प्रदेश सही है। यहाँ पे India India multiple project, India largest ever hydro power project का यहाँ पे इनॉग्रेशन किया गया। तो बस इसको भी याद कर लेना आप लोग वन लाइनर की तरह लार्जेस्ट प्रोजेक्ट में। Now next, which state pass the protection of the drinking water water catching areas the bill 2023? याद रखना ये भी अरुणाचल प्रदेश सही है, तो अरुणाचल प्रदेश ने इसको बिल को अभी तक पास किया। आई थिंक ये ट्वेंटी क्वेश्चन थे, बीस क्वेश्चन थे, बीस के बीस क्वेश्चन खत्म हो गए। कुछ वन लाइनर थे, कुछ एनालिटिक थे, तो हमने दोनों करके इनको हम लोगों ने कंपाइल किया, ठीक है ना। तो आप लोग इस आ, को यूं ही देखते रहना। Thank you, thank you so much.